हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माय यूट्व चैनल हॉस्पिटल टूर व्लॉग तो आज को टॉपिक है नियूबॉर्ण बेबी की के टाइम पर हमें क्या-क्या साफ्थानिया बरत नी चाहिए किन बातों का ध्यान रखना शाहिए तो जुड़े रहिए हमारे साथ वीडियो मे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए आइम डॉक्टर अरफित कुप्ता हेर देपार्टमेंट अफ नियूटालजी आट सिमित्र रॉस्पिटल नुएड़ाव पहला सवाल हमारा उन मावाब की तरफ से है जिनका अभी नियूबॉन बेबी हुआ है लेकिन उनको उसकी केर से लेटेड बहुत सारी क्वेरी जैं तो उनको किस तरीके से केर करना चाहिए इसमें आपको बेबी इसका काफी ध्यान लगना हुता है अगर बेबी आपका प्री टर्म है या टूबन पाइजी से नीचे है उसका वेट अगर कम है तो उसको जितनी मदर लेट पहन रही है तो उसे एक एक एक्स्ट्र लेट पहना नीचाहिए अलॉंग विद क्याप्स, अगर आपका बेच्चा फुल टर्म है याई किलो से उपर है वेट वेट नॉमल है तो आप नॉमल उसको इन्वार्मेंट में रख सकते हैं आप उसमें एसमें एसमें यूज करना चाहते हैं जर्मियों में तो यूज कर सकते हैं अगर तेंपर्चर शुपी 27-28 degree Celsius डाइरेक अगर विंटर सकते हैं तो अगर विंटरस के कंदि ने होता है तो AC की उसकें जवरत नहीं है है आँ उस टेम पे आप आसे को क्याप सॉप्स को मेट जाना के रखिये ए मेन कंसर्ण रहता है बच्चों में हाथ पैर ठंडी नहीं पढ़ने चाहिए तो हाथ पैर और से सर को अग्चे की मालिष पाइब आप आप लोट्स के अप्रही पेन लेखा बच्चे की मालिष तबाइब आप सही हुआ टाहिं त्टीक्स से करेंगे तो विष्टे के लिए पपी बेनेशिशिव रहे जाते हैं वह आप्लोक्सिमेटली साथ से द्रस दिन में होता है वह एक बार वाद आप बच्चे की मालिश बहुत ही जएंटल तरीके से करने चाहिए और जिगरिस मसाज नहीं करना चाहिए सब बच्चे को किस एच में आके बिठाना शुरू तरना चाहिए या बच्चे को बच्च जब फाइमन्स करता है तब उसके और मसल्स स्रेंथिन नहीं लगती है तब से प्राक्टिस कराना साथ कर सकते हैं और सिक्स मुन्स तब सपोर्ट के साथ बैठा है एक मुन्स बच्च बच्च जाना चाहिए तो उसको उच्छालना नहीं चाहिए क्योंकि उससे कुछ केस ऑफ शेकन बीपी सिंड्रोम रहते हैं ब्रेन में इंजनी होने का रिस्क रहते हैं तो फर्स्ट्री मुन्स बहुत ही बच्चे को बच्चे को बहुत ही प्यार से रफना चाहिए और उस कि पुछान आप लेटेटेटे साथ नाप ज़ए लेटेटे से देना शुरू कर देना शाहिए? आफटर शीक्स मंट बच्चों को नन वेच एग्स आप लेटे सकते हैं कोई भी चीज अब मिनमर्ली या मॉटेशन में ठीक है, कोई भी चीज़ दुक्त भी तो भी चीज़ बादा नुकसान करता है जो में एक परेद के लाहे है। इस फ्तम प्रॉबारोस एचल के लिदर ढुत थेट है क्या हाब्ध्चो ऊपड़ों के जड़िख रॉक्य केौनाकी है, प्रॉट्चो के लिखुर अपनी है। जोड हो जूर सकते लिदधे से कंदे है। बहुत पीर तक नहीं लगा के छोड़ना है, प्रिफरिबली अपनाने से पहले बच्चे की अच्छे से ओएल से मसाज करो और अच्छे सा बेट करने के बाद बच्चे की स्किन को मौश्रेस कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसा आपने देखा हमने डॉक्टर अर्पिद गुपता से न्यू बॉन बीबीज के बारे में काफी सारी जानकारी हासिल करी। इस जानकारी से आपको डेफिनेटली बहुत फायदा मिलेगा न्यू बॉन बेबीज की केर के लिए तो ऐसी कोई भी इंफरमिशन अगर आपका और चाहिए तो डॉक्टर अर्पिद गुपता से कॉंटेक्ट कर सकते हैं सुमित्रा हॉस्पिकल